हेई वाट्स अप गाईज बागेश हेर बैक अगेन वीडियो तो गाईज इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ 1.1.1 Cloudflare के DNS सिस्टम के बारे में सो विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम लेट्स रूलाओ दी इंट्रो गाईज 1.1.1 ये एक DNS सर्वर का IP एड्रेस है जो की Cloudflare का खुद का DNS सिस्टम है DNS सिस्टम का काम होता है IP एड्रेस को रिसोल करना तो लेट्स अपोज यहाँ पे आपको मैं एक्स्प्लेन करता हूँ की DNS सर्वर का काम क्या होता है आपके पास यहाँ पे आपका web browser होता है और आपको यहाँ से कोई भी websites को open करना है तो आप यहाँ से suppose कीजिए कि आपको www.amazon.com को open करना है तो आप जैसे ही अपने browser के अंदर www.amazon.com को type करते हैं तो उसके बाद आप enter button को press करते है तो आपका सीधा एक request DNS server के पास जाएगी तो गैस यहाँ पे DNS server का काम होता है सब भी domain name के IP address को record को maintain करना तो गैस यहाँ पे .com लिखा हुआ है मतलब कि यह एक top level domain है और उसके बाद वो Amazon नाम से अपने record के अंदर search करेगा और उसके बाद अगर उसे amazon.com domain find होता है तो वो IP address को आपके browser तक send करेगा तो यहाँ से DNS server आपको amazon.com का जो actual IP address होका वो provide करेगा और आपका browser उस IP address के उपर further process करेगा और आपका browser फीर से यहाँ से इस IP address के उपर process करता है और वो amazon.com के actual server के उपर पहुंच जाता है और जो Amazon.com का जो server होता है और जहाँ पे जो web page store है वो आपको आपके browser के उपर display होता है तो इस तरह से यहाँ पे DNS work करता है तो ज्यादा तर cases में आपका DNS result आपके ISP के पास ही होता है आपका ISP के पास भी एक local DNS server होता है जो की DNS result का काम करता है तो ज्यादार cases में ऐसा होता है कि कई ISPs आप जो भी websites के लिए requests उसे send करते हैं तो वो आपकी सभी requests को एक log file के form में maintain करता है और उसके बाद आपके data को Advertiser को sell कर देता है बट यहाँ पे Cloudflare ऐसा नहीं करता Cloudflare में यहाँ पे क्या होता है कि आप जो भी requests send करते हैं और 24 hours के बाद वो DNS server आपकी सारी data को clear कर देता है और वो कहीं भी आपका data store नहीं करता और वो किसी भी Advertiser को आपका data sell नहीं करता और यह DNS server अभी तक का सबसे fastest DNS server है तो यहाँ पे मैं आपको एक comparison देखाने वाला हूँ तो जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे एक comparison देख सकते हैं 1.1.1 जो की Cloudflare का DNS server है उसका response time है 40.8 millisecond और यहाँ पे Cisco भी DNS service प्रवाइड करता है और Google भी DNS service प्रवाइड करता है और नीचे आपको यहाँ पे average ISP के DNS की speed देखने को मिल जाती है तो नीचे आपको यहाँ पे average ISP के DNS server की speed देखने को मिल जाती है तो यहाँ पे सबसे fastest है Cloudflare का DNS server तो गाइस नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आप Cloudflare की DNS service को कैसे अपने laptop, mobile phone और Wi-Fi router के उपर configure कर सकते हैं और service को यह यूज में ले सकते हैं तो गाइस, I hope कि आपको इस तरह का वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजे, शेर कीजे अपने दूस्तों के साथ और आपको फ्यूचर मिस्टर की और भी वीडियो देखने है इस चनल को कीजे सब्सक्राइब मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में लाइक की और आपको वीप दूस्थर ड़atisf में